नमस्कार, हिंदी डिक्टेशन यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। डिक्टेशन संख्या 142 और 43 हम लोग लिखेंगे। बीच में गति में थोड़ा उतार चढ़ाव होगा, लेकिन वह भी बहुत सीमित अवधि के लिए, तो आप लोग ऐसी विषम परिस्थितियों के लिए भी तैयार रहें। रेडी? महोदय, ब्रिटिश भारत में भी ग्रामीण क्षेत्रों के लोग राजनीतिक आकांक्षाओं की तरफ से सर्वथा उदासीन थे। हालांकि वे गरीबी और भूख से कराह रहे थे। कांग्रेस ने और रमेश चंद दत्त, दादा भाई नौरोजी, यहाँ तक कि विलियम डिग्बी सरीखे अर्थशास्त्रियों ने इन किसानों की गरीबी और दुर्दशा की चर्चा की थी, लेकिन रियासतों की गरीब प्रजा इन नेताओं के विचार क्षेत्र से बाहर थी। भारतीय राजनीति में गांधी जी के पदार्पण से ब्रिटिश भारतीय क्षेत्रों की जनता में एक नई चेतना जागृत हुई। देशी रियासतों में भी ब्रिटिश भारतीयों की राजनीतिक गतिविधियों के कारण कुछ सुगबुगाहट होने लगी। 1922 में देशी रियासतों के नेताओं की एक बैठक पूना में एनसी केलकर की अध्यक्षता में हुई। रियासतों में नागरिक स्वतंत्रता लेशमात्र भी नहीं थी। सभा आयोजित करने या अभिव्यक्ति की कोई स्वतंत्रता नहीं थी। अतः इन लोगों को ब्रिटिश भारतीय क्षेत्र में अपनी बैठक करनी पड़ी थी। पैरा। इस सम्मेलन में अखिल भारतीय राज्य प्रजा परिषद स्थापित करने का फैसला किया गया, लेकिन इस फैसले को कार्यान्वित करने में कुछ समय लगा। ब्रिटिश भारत में असहयोग आंदोलन की जो लहर चल रही थी, उसका असर देशी रियासतों पर भी हुआ। धीरे धीरे प्रजामंडलों, लोक परिषदों, प्रजा मित्र मंडलों, नागरिक अधिकार संघों आदि की स्थापना रियासतों में होने लगी, लेकिन ये संस्थाएं रियासतों के अंदर काम नहीं कर पाती थीं। अतः वे पड़ोस के ब्रिटिश भारतीय क्षेत्रों से अपनी गतिविधियां संचालित कर रही थीं। प्रजा परिषद का अगला अधिवेशन 1926 में हुआ था। इसमें एक अखिल भारतीय संगठन स्थापित करने का फैसला किया गया।
एक घोषणा पत्र में सम्मेलन ने एक संघ स्थापित करने के पक्ष में अपना मत व्यक्त किया, जिसमें देशी रियासतें भी ब्रिटिश प्रांतों की सहभागी होंगी। चेम्सफोर्ड सुधारों में एक भावी संघ का संकेत किया गया था, जिसमें ब्रिटिश प्रांत और रियासतें शामिल होंगी। भावी भारत के उज्जवल भविष्य का चित्रण करते हुए मांटफोर्ट रिपोर्ट में कहा गया था, इस चित्र में रियासतों के लिए भी स्थान होगा। यही वह प्रेरणा थी जिसने 1926 में हुए रियासतों के प्रतिनिधियों को यह घोषणा करने के लिए प्रेरित किया था कि रियासतें भी इस संघ में भागीदार होंगी। सम्मेलन में कहा गया कि सभी भारतीय रियासतों की जनता का लक्ष्य यह मांग करना और उसे पूरा कराना होगा कि भारतीय रियासतों को ब्रिटिश भारतीय प्रांतों के साथ समानता के आधार पर एक ही भारतीय राष्ट्र का अभिन्न अंग माना जाना चाहिए और राष्ट्र को सरकार में उत्तरदायित्व के बुनियादी सिद्धांतों पर आधारित होना चाहिए। किंतु अखिल भारतीय राज्य प्रजा परिषद की स्थापना 1927 में ही हो सकी। इसे रियासतों में एक संगठित आंदोलन की शुरुआत कहा जा सकता है। इसका पहला सम्मेलन बंबई में दिसंबर 1927 में हुआ। इसका दूसरा सम्मेलन मई उन्नीस सौ उनतीस में बंबई में ही हुआ। वस्तुतः इसके सभी सम्मेलन ब्रिटिश भारत में ही हुए। इस समय तक देसी रियासतों के बारे में कांग्रेस का रवैया अस्पष्ट सा ही था। पैरा स्पीकर महोदय, मुझे बड़ी प्रसन्नता है कि आपके सौजन्य से मुझे खादी और ग्रामोद्योग के बारे में कुछ कहने का अवसर मिल रहा है। ऐसे अवसरों का मैं स्वागत करता हूँ, क्योंकि मैं समझता हूँ कि हमारे देश की जैसी आर्थिक व्यवस्था है और उद्योगों संबंधी जैसी रूपरेखा यहाँ सदियों से चली आ रही है, उसे देखते हुए हमारे जीवन में इन छोटे-छोटे उद्योग धंधों का बहुत अधिक महत्व है। हम लोगों में यदि ऐसी धारणा न होती कि आधुनिक युग में भौतिक प्रगति का प्रतीक औद्योगीकरण ही है, घरेलू उद्योगों के लिए स्थान नहीं तो इस बात को इतना जोर देकर बताने की आवश्यकता न पड़ती। यह धारणा भ्रमपूर्ण और निराधार है। यह स्पष्ट है कि भारत जैसे देश में जहाँ 80 प्रतिशत लोग गांवों में बसते हैं और 70 प्रतिशत से अधिक जीवन निर्वाह के लिए खेती और खेती से संबंध रखने वाले धंधों पर ही निर्भर करते हैं। औद्योगिकरण बेकारी की समस्या को हल करने की अपेक्षा अधिक जटिल बना देता है। इसका प्रमाण यह है कि इस देश में औद्योगिकरण यद्यपि तेजी से किया जा रहा है और आज हम बहुत सी चीज़ों में स्वावलंबी हो चुके हैं तो भी हमारी बेकारी की समस्या हल नहीं हुई, बल्कि बढ़ती हुई दिखती है। ऐसे देश में छोटे छोटे उद्योगों का और विशेषकर ऐसे उद्योगों का जो सरलता से घरों में और दूसरे धंधों के साथ किए जा सकते हैं, एक विशेष महत्व है। यदि हम इस तथ्य को समझे बिना अपनी सारी शक्ति औद्योगिकरण में ही लगाने का निश्चय करें और यह आशा करें कि इससे बेकारी की समस्या हल हो जाएगी तो इसमें कोई संदेह नहीं कि अंत में हमें निराश होना पड़ेगा। जब तक बेकारी दूर नहीं होगी, तब तक गरीबी भी दूर नहीं हो सकती, क्योंकि देश में चाहे जितना भी धन हो, वह उन्हीं लोगों में बट सकता है जो धंधा करते हैं, ना कि उन लोगों में जो बेकार हैं। और यदि कोई गरीब है तो वे बेकार अथवा अर्ध बेकार लोग ही हैं। इसलिए देश की संपन्नता और ग्रामीण जनता के लिए उनके हित में इस भ्रम का निराकरण करना आवश्यक है और ग्रामोद्योगों की उन्नति करने के हेतु भरसक प्रयत्न किए जाने चाहिए। पैरा, इस दिशा में इन दिनों जो सबसे महत्वपूर्ण कदम उठाया गया है, वह है भारत सरकार द्वारा खादी और ग्रामोद्योग मंडल की स्थापना। सरकार ने इस मंडल को स्थापित करके ग्रामोद्योग के महत्व को ही स्वीकार नहीं किया, बल्कि उन्हें मान्यता देकर उन उद्योगों को उन्नत करने का दायित्व अपने ऊपर लिया है।
जहाँ तक नीति निर्धारण का प्रश्न है, यह मान लिया गया है कि देश के सामाजिक और आर्थिक आयोजन में ग्रामोद्योगों को स्थान मिलना चाहिए और इसके लिए सरकार यथासंभव साधन जुटाने की भी व्यवस्था कर रही है। प्रथम पंचवर्षीय योजना के संबंध में मैं अधिक कुछ नहीं कहना समझता। आप लोग तो जानते ही हैं कि खादी को उन्नत करने के संबंध में सरकार ने विचार व्यक्त कर दिया है। उम्मीद है डिक्टेशन आपने लिख लिया होगा। जो वर्ड कठिन है या आप नहीं लिख पाए हैं या आपसे छूट गए हैं, उनको ढूंढिए, उनकी अलग से आउटलाइन बनाइए, प्रैक्टिस करिए, फिर दोबारा आप इस डिक्टेशन को लिखिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इस सीरीज़ के और बाकी डिक्टेशंस मिलते रहें। इसके अलावा भी चैनल पर डेली डिक्टेशंस अपलोड होते हैं, उनकी भी साथ साथ आप प्रैक्टिस करते रहिए। वीडियो यदि आपको अच्छा लगता है तो आप लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और दूसरे दोस्तों के साथ शेयर करिए। That's all, thank you.